हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको line segment, लाइन और रे के बारे में बताऊंगा। Line segment, fixed length, shortest distance between two point. यहाँ पे हमने एक line segment बनाया है। जो line segment की जो लेंथ होती है वो फिक्स्ड होती है, है ना। और जो जैसे यहाँ पे दो पॉइंट है, पॉइंट ए और पॉइंट बी, तो इनके बीच में जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो लाइन है। जैसे कि ये पॉइंट ए और पॉइंट बी है, तो अगर हम पॉइंट ए से पॉइंट बी पे जाएंगे तो अगर हम ऐसे भी जा सकते हैं, ऐसे भी जा सकते हैं, पर वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं होगा। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस सीधी लाइन होगी ए और बी से, ए और बी के डिस्टेंस में, तो उसी को हम line segment कहेंगे। Length can be measured, it have initial and end point. जो line segment होती है उसकी लेंथ हम मीज़र कर सकते हैं और line segment का इनिशियल और एंड पॉइंट होता है। जैसे कि इस line segment का इनिशियल पॉइंट ए है और एंड पॉइंट बी है। तो इस line segment का इनिशियल पॉइंट ए है और एंडिंग पॉइंट बी है, तो हम इस लाइन को नाम दे सकते हैं ए बी और बी ए भी दे सकते हैं, दोनों सेम ही लाइंस होगी। तो line segment को हम ऐसे नाम देते हैं। तो line segment की एग्जांपल है एज ऑफ टेबल, तो जो टेबल के एज होते हैं, और जो पेंसिल बॉक्स वॉक्स का एज होता है, बुक्स का एज होता है, तो वो सब एग्जाम्पल है line segments के। In mathematically definition of line is one dimensional, having only length. Practically it is not possible. It means draw a line very much thin as possible. जो लाइन की डिफिनीशन है वो है कि लाइन वन डायमेंशनल होता है। वन डायमेंशनल का मतलब कि उसकी सिर्फ लेंथ ही होगी, और ये जो बात है वो line segment और रे के लिए भी लागू होती है। Line segment और रे भी वन डायमेंशनल ही होते हैं और उनकी सिर्फ लेंथ ही होती है। पर ऐसे तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता कि किसी चीज़ की ब्रेथ हो ही ना, तो इसीलिए हमें लाइन को जितना हम थिन बना सकते हैं उतना थिन बनाना चाहिए।
जो लाइन होती है उसकी जो लेंथ है वो इनडिफिनिट हो सकती है। मतलब जो लाइन है वो कितना भी बड़ा हो सकता है, उसको हम मीज़र नहीं कर सकते। लाइन दोनों साइड से इनिशियल एंड से कितना भी बड़ा हो सकता है। It does not have initial और एंड पॉइंट। जो लाइन है उसका इनिशियल और एंड पॉइंट हो ही नहीं सकता। यहाँ पे जैसे हमने पॉइंट ए और पॉइंट बी बनाया है लाइन पे, तो वो उसके इनिशियल और एंड पॉइंट नहीं है। It can not be measured. अब लाइन को हम मीज़र भी कर ही नहीं सकते क्योंकि वो कितना भी बड़ा हो सकता है, उसको हम नाप ही नहीं सकते। यहाँ पे आप देखेंगे कि दो एरो बने हुए हैं लाइन पे, तो इसका मतलब है कि इस साइड से लाइन कितनी भी बड़ी जा, आगे जा सकती है, कितने भी आगे, और इस साइड से भी कितने भी आगे जा सकती है। यहाँ पे हमने एक पेपर पे लाइन बनाई है, पर ऐसा तो पॉसिबल हो नहीं सकता, तो हम रिप्रेजेंट करते हैं कि एक लाइन है ऐसे एरो बना के। ये बताता है कि ये इस साइड से कितने भी आगे जा सकती है और इस साइड से भी कितना आगे जा सकती है। जो लाइन होता है, जो line segment होता है वो लाइन का एक पार्ट ही होता है। तो जैसे हम लाइन को अब नाम कैसे देते हैं, तो जैसे ये लाइन है तो इस पे दो पॉइंट्स हैं अपने, पॉइंट ए और पॉइंट बी। तो हम नाम दे सकते हैं लाइन को लाइन ए बी या बी ए, और उसके ऊपर हम एक लाइन बनाएंगे और दोनों साइड एरो बना देंगे। तो इससे पता चलता है कि ये लाइन है और ये कितनी भी बड़ी हो सकती है, है ना। तो इससे पता चलता है कि ये लाइन ए बी है, और लाइन, इस लाइन को हम बी ए भी कह सकते हैं। और हम ये जो ए, हम ऐसे बनाते हैं लाइन के साइड में दो एरो, ये बनाना ज़रूरी है। इसी से पता चलता है कि बी ए और ए बी एक लाइन है और ये एक ही लाइन है ए बी और बी ए। और लाइन को हम स्मॉल किसी भी अल्फ़ाबेट क्या है वो जो मतलब स्मॉल लेटर्स जो होते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट के, उससे भी हम नाम दे सकते हैं। जैसे कि एल एम एन ए, ये सब जो स्मॉल लेटर्स हैं उनसे हम नाम दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे हमने नाम दिया है इस लाइन को स्मॉल लेटर से एल। अब मैं आपको रे के बारे में बताऊंगा।
Indefinite length but have a fixed point called initial point. जो रे है उसकी भी लेंथ इनडिफिनिट होती है, पर आ, उसका एक फिक्स्ड पॉइंट होता है कॉल्ड इनिशियल पॉइंट। जैसे यहाँ पे रे है तो जो इसका इनिशियल पॉइंट है वो पॉइंट है वो पॉइंट ए है, क्योंकि पॉइंट ए की तरफ एरो नहीं बना है और पॉइंट बी की तरफ एरो बना है। इसका मतलब क्या है कि पॉइंट बी की तरफ से जो रे है वो आगे जा रही है, पर पॉइंट ए की तरफ से नहीं जा रही है। इसका मतलब हुआ कि पॉइंट ए इनिशियल पॉइंट है रे का और कैन नॉट बी मीजर्ड। जो रे है उसको भी हम मीज़र नहीं कर सकते, है ना। और जो रे है वो भी एक लाइन का पार्ट ही है, है ना, लाइन का पार्ट ही है रे। तो और रे को हम नाम कैसे देते हैं, जैसे ये रे है तो इस पे दो पॉइंट्स हैं, पॉइंट ए और पॉइंट बी, तो हम रे का नाम दे देंगे ए बी, रे ए बी। और ए की तरफ से जो रे है वो आगे नहीं बढ़ रही है, तो इसके लिए इसके मतलब हम ए के ऊपर फिर एरो नहीं बनाएंगे। और बी की तरफ से रे आगे बढ़ रही है, इसलिए हम बी के ऊपर एरो बना देंगे, जिससे पता चल जाएगा कि ये रे ए बी है जो कि बी की तरफ से आगे बढ़ रही है। तो thanks for watching this video. Please like, share and subscribe our channel. Bye.